अस्लाम अलेकुम रखतले वरकात हुँ दोस्तों मसूद जावी सर अलमुस्तवातर में आप तमाम लोगों का इस्तिक्बाल करते हैं विल्कम तू अलमुस्तवातर इसे पहले हम लोगों ने बहुत सारे पर्फुम बनाने के लिए बताए और लोगों के जो कमेंट से आ रहे लोगों की जो इच्छा थी वह यह थी कि सर हमको कुछ इत्रों भी बनाने के बारे में बताए तो आज हम लोगों एक खास अपना खुद का एक नया ब्रांड आप किस तरीके से बना सकते हो इसके बारे में मैं बता रहा हूं एकदम यहने बहुत सारे इत्रियात बताऊंग अगर आपको और बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो ने वाली अगर आपको सीखना है medida चाहे अपने लिये चाहे त्यारत करने के लिए अगर आपको सीखना है तो पूरा वीडियो बेना इस्छिप की हुए देखिये और सीखिए और एक मुद्ध में अपने मुकाम बना य ऐसा इत्रों बनेगा जो अपने आप में एक अलग नवियत की खुश्बू होगी और आप उसको अपने हिसाब से नाम दे सकते हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग खुश्बू होने वाली यह बहुत ही इंटरेस्टिंग जो है यह जो वीडियो होने वाला है तो तमाम लोगों से गुजारिश है के पूरा जरूर देखिएगा और लोगों तक शेर कीजिये ताकि जो छोटे मूटे पैमाने पर इतरों की तयारत करना चैते हो पर्फ्यूम की तयारत करना चाहते हो हमारे वेडियो इसको देखते रहें तो लोगों को शेर करते रहें और आप अगर यह चाहते हो कि मैं कुछ अलग हट के लोगों से खुजबू लगाऊं तो लोग नोटिस करें लोग इसको बारे में पूछें लोगों को अच्छा लगे हमको भी अच्छा लगे लोगों को भी अच्छा लगे तो यह वीडियो पूरा जरूर देखिए और हमारा हर वीडियो पूरा जरूर देखिए कि हर वीडियो में हम पहले तो हाईजेनिक यहने आपको साफ सुत्रा रहना है और जितनी भी चीज़ आप इस्तेमाल कर रहे हो वह साफ सुत्री होनी चाहिए ताकि इतरो की खुश्बू के अंदर कोई फर्क ना पड़े अच्छी खुश्बू के अंदर जो है वह इतरो बन सके तो आपको से जार के अंदर पच्ची से मिलका जा रही है इसके अंदर आपको मैं सिखा रहा हूं तो यह दो चीज़े आपको लगेगी यह चीज को ध्यान में रखिए अब इसके बाद आज जो है हम लोग एक ऐसी खुश्बू बनाने वाले नहीं खुश्बू जिसमें टॉप नोट के अंदर आपको यह मूगरे की खुश्बू आईगी तॉप नौट और फिर मिडल नोट में रोज की खुश्बू आएगी और बेस नोट के अंदर जो है ओद की खुश्बू आई तो इस तरीके से यह जो कंबिनेशन है बहुत ही खुबसूरत होता है और हर मौसम के लिए यह बहुत ही लाजवाब है क्योंकि ओदाम तौर से लोग सर्दियों में इस्तेमाल करते हैं तो यह सर्दी कभी हो गया और गर्मी के अंदर जो है तो वो मोगरा और यह जो ठंडी खुश्बू होती है गुलाब वगरा की इसको यूस करते हैं तो आज हमने इसके हिसाब से यह खुश्बू बना रहे है एक नई खुश्बू आप जब लगाओ इस खुश्बू को तो आपको बहुत अच्छा लगेगा तो चलिए शुरुआत करते हैं इसके लिए हमको क्या क्या लगेगा यह देखिए क्योंकि जैसा कि मैंने बताया के टॉप नोट के अंदर हम लोग मोगरा की खुश्बू आएगी तो यह देखिए यह मोगरा कॉंसेंट्रेट आईल है एक चीज़ याद रखेंगा मोगरा का यहने इत्र नहीं है मोगरा कॉंसेंट्रेट आईल है दूसरा लगेगा हमको rose concentrate oil दिख रहा है रोज concentrate oil और तीसरा हमको लगेगा ओद concentrate oil यह सब oil मिलेना है दोस्तों फिर से एक बार बता रहा हूं इतर इस्तिमाल नहीं करना है यह इतर इस्तिमाल करें तो फिर वह बात नहीं आएगी जो मैं आपको बताना चाहते हूं जो आपको सिखाना चाहते हूं जो आनी चाहिए वह चीज नहीं आपाएगे तो सब यह तीन अहम चीज इस्तिमाल करें हम और वक्फे वक्फे से बताते जाएंगे कैसे कैसे इसको य पैसनोट के अंदर हम लोग जो है वह ऊद्वाइल का इस्तेमाल करेंगे फिर से बोल रहा हूं आइल है दोस्तों कॉंसेंट्रेट ऐल है इतरू नहीं है इतरों मिलाकर नहीं बना रहे हुं आइल मिलाकर बना रहे हैं 25 मुल बनाना है अब यहां पर रेकिल्कुलेशन में आप और एमिल ये दोनों सेम पकड़ा जाता है दोनों को सेम माना जाता है चाहे गिराम बोलो या एमिल बोलो दूसरी बात ये चीज़ को ध्यान रखेंगे दूसरी बात के अगर हम लोग एक एमिल या एक गिराम की बात करते हैं और उसको ड्रॉपर अगर हम लोग छोटे पैमान पर बना रहे हैं तो फिर ड्रॉप में लेना पड़ेगा हमको तो एक एमिल के अंदर तक्रिबन 20 ड्रॉप होते हैं 20 कत्रे होते हैं इस चीज को ध्यान में रखेंगे तो आज यह दो चीज़े बहुत ही अहम हैं आपके लिए तो इसको खास तर से ध्यान में रखिए यह 25 गमुल हम लोग बना रहे हैं इसके अंदर ये देखिए यह 25 का यहां पर यह जार है यह देखिए आपको hyमिल दीक रहा होगा थीक है यह 25 गमल के जार के अंदर हम लोग इसको बना रहे हैं तो सबसे पहला हम लोग जो लेंगे वो सम lon đ को बेस नोट जो हे वो उसको यूज़ कर है हम लोग ओद आईल को ओदकाँ यह पचीज एमिल का फ़ारंूला बता रहा हूं आप इसको 100-20-1000 कर कर सकते हैं सब्सक्राइब तक्रिबान हम लोग लेंगे चाहतर परसंट कितना चाहतर परसंट तो बात कर रहे थे हम लोग जो है ओद आइल कॉंसेंट्रेट फॉर्म में इसको हम लोगो 76 परसंट लेना है यह बेस नोट है तो इसको हम लोग इसके अंदर ले रहे हैं यह जरीए लेते रहेंगे और यह तक्रिबान चाहतर परसंट बोले तो 19 एमेल होता है तो यह 19 एमेल हम लोगों इसके अंदर यह ले लिए यह 19 एमेल है ठीक है यह यहाँ पर यह 20 दिख रहा है 20 से थोड़ा सा एक नीचे इसके अंदर एक चीज और ध्यान देना पड़ेगा आपको कि जो फार्मूला है जितना एमेल हम लोग ले रहे हैं उसका खास ध्यान रखें और फिर दूसरी बात यह कि आप अपने हसाब से थोड़ा सा उसमें कमी ज्यादती कर सकते हैं आपको कैसी खुश-बूआ चाहिए कौन सा नोट ज्यादा चाहिए आप उसके खास से कर सकते हैं मैं यहाँ पर Bay vend ज्यादा ले रहा हूं ताकर वो देर तक रहती है और फिर middle node और टॉप नोट उसको कम ले रहा हूं अगर आपको टॉप नोट ज्यादा करना है तो आप टॉप नोट को बढ़ा सकते हो मैं यहां पर टॉप नोट 4% और मिडल नोट 4% ले रहे हैं 4% बोले तो 1 ml होता है यहने 25 गेशग गराम बना रहे है happened 25 ml बना रहे है 25 ml का 4% 1 ml होता है तो यह 1 ml और जहसा कि मैंने शुरू में बता है 1 ml मतलब 20 drop ये देखें, rose oil है जो कम लोग middle note के अंदर इस्तिमाल कर रहे है तो ये rose oil को 20 लोग इसके अंदर लेंगे यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नाओ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा अट्रा उन्निस बीस लकोष सोकत सिर्व कि लें इसको ले लिया एक मिल कि छोटे पेवाने पर बना इसके लिए एंसके बाद हम लोग आजो साथ की तरफ आते हैं तो यतिरे लगाते है उसी वाप्त ही कि होज़ी लिखती यह भूखिती है तेजी में % χासलím तो उसके लिए कि हमने लोग मोग्रा ले रहे हैं मोग्रा आइल ञान रखे हैं इसको भी हम्लोग जो मैं जो ले रहा होँ यह छार परसंट और आप कर सकते हो पांच परसंट भी कर सकते हो अगर इसका इसका पॉब बढ़ा तो दूसरे का परसें कम करना पड़े इस चीज को ध्यान में रखेंगे तो इसको भी चार पर्शन ले रहा हूं मैं तो यह रोज आइल मोगरा आइल को चार पर्शन ले रहे हैं यह एक दो तीन चार पाँ छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सतरा आटरा और निस बीस यह बीस कत्रा हो हो गया यहने एक एमिल हो गया इसको थोड़ा साम लोग हिला लेते हैं ताकर यह अपस में मिक्स हो जाएं अब अगर आम जबान में हम लोग कहें तो यह हमारा इतरो जो है वह बन गए अब इसको हमको आट एक दिन कम से कम रखना पड़ेगा ताकर यह अच्छी तरीके से तो यह आपके लिए वेडियो है आपके तजरुबे के लिए वेडियो है आपके रहनुमाई के लिए वेडियो है आपके रोजगार के लिए वेडियो है आपके शौक के लिए वेडियो है तो आप जिस नजरिये से इसको देखना चाहें आप अपने नजरिये के हिसाब से और महीं कहुंगा कि एक बार इसको बना कर इसको ट्राय करने के कोशिश कीजिए यह बनेकर हमारा रेडी हो गया है अब इसको क्या करना है बाज मतवा अक्सर आपने देखा है कि इतरो अगर लगाने का बाद उसमें लास्टिंग नहीं मिलती बहुत जल्दी ओड़े आते हो और उसकी बुस्टिंग नहीं मिलती यहने फैला जादा नहीं रहता तो इसकी बुस्टिंग और लास्टिंग के लिए हमको इसके अंदर पड़ेगा इसको प्लेया सबस्क्राइब करें तो इसमें गिलेक्स लाइड हमको मिलाना पड़ेगा उसका इसका लास्टिंग बड़े आती है याद रखिएगा गिलेक्सोलाइट अब गिलेक्सोलाइट कितना मिलाना है यह भी जो है हमारे उपर डिपेंड है हम कितना चाहते हैं मैं 4% मिला के आपको बता रहा हूं ठीक है अब देखिए चूंके मेरी आदत पड़ी है तो हम लोग डायरेक इसका यूज़ कर रहे हैं आप भी जब आपकी आदत हो जाएगी तो आप डायरेक इसका इसका इस्तेमाल कर सकते हो यह थोड़ा गाड़ा होता है गिलेक्सोलाइट यह एक पर्शन इसके अंदर हम लोग इसमें डालेंगे यह देखिए एक पर्शन यह हो गया है यह एक पर्शन इसके अंदर हम लोग इसको मिक्स कर रहे हैं यह बहुत गाड़ा होता है देख रहे होंगे आप ठीक है इसका काम क्या है कि यह आपके इत्रों को जो है यह लास्टिंग देगा और बुस्टिंग भी थोड़ी बहुत देता है लेकिन इसका में काम जो है वो लास्टिंग का है तो यह लास्टिंग आपके उसमें ज्यादा देगा फिर उसके बाद क्योंकि हम लोगों ने इस में हेडियाउन और दूसरा जो है यह लाइरल यह दो चीज़ है आपको इसमें पहले मिलाना है ताकि इसकी जो फ्लोरल जो खुचबू है वह तेजी से फैले और जो है वह इसकी लास्टिंग जो है वह अच्छी मिले तो इसको भी हम लोगों ने एक एक गिराम डालना याने चार चार परसंट इसको भी लेना है आप इसको कम जादा कर सकते हो तीन परसंट चार चार परसंट पांच परसंट ऐसा कर सकते हो मैं यहाँ पर चार चार परसंट से आपको यह बना कर बता रहा हूं ठीक है तो यह हम लोगों ने यह चार परसंट हेडियाउन ले लिया एक मिनट ये हेडियाउन ये चार परसंट में ले रहा हूं क्यूंगे देखिए ये एक तो आपको बनाना सिखा रहा हूं पहली बात और दूसरी बात ये के मुझे अच्छी रास्टिंग चाहिए तो हम लोग 4 परसंट ले रहे हैं और अच्छी रास्टिंग चाहिए तो 5 परसंट कर लो उससे अच्छी रास्टिंग चाहिए तो आप 10 परसंट तक इसको कर सकते हो तो मैं यहाँ पर 4 परसंट ले रहा हूं यहने एक एमिल ठीक है तो जैसी रास्टिंग चाहिए आपको जै बूस्ट करेगा और उसको लास्टिंग देगा और साथ ये हमारे रोज को भी लाश्टिंग देगा तो ये इसके अंदर हमने मिला लिया अब इसको हम बन कर देते हैं ताकि ये गिरे न महेंगी चीजें है थिर उसके बाद हम लोग लाइरल का इस्तेमाल करेंगे लाइरल जो है यह हमारा जो में रोज को है रोज को बहुत जादा बोस्टिंग देगा तो आपने देखा यह लाइरल ले रहे हैं जो के फ्लोरल जो है फेमिली से बिलॉंग करता है इसको भी एक एमिल ले रहे हैं आप यहने एक एमिल बोले तो चार परसन आप इसको कम ज्यादा कर सकते हो ज्यादा आपको बोस्टिंग चाहिए हो फुलोरल की तो आप इसको दो एमिल कर सकते हो देड़े मिल कर सकते हो और दूसरे को कम कर सकते हो ठीक है तो यह एक एमिल हमने लिया एक ए अगला जो फिक्जेटिव हमको मिलाना है वह अगला फिक्जेटिव जो है मैंने का दाना आपको कि सफाई का ख्याल रखना है तो यह इसी लिए यह बार-बार में मेरा हाथ पोच रहा हूं ताके सफाई जो है वो बरकरार रहे और हमारी बनने वाली खुच्जबू के अंदर किसी किस्म की जो है वो परिशानी नहों वो खुच्जबू खराब नहों आखिर में हमारा जो बेस नोट है वो है उद का और उद को सपोर्ट करने के लिए जो रहेगा वो हमारा ISOE सुपर रहेगा यह ऊद को ऊड़ी ऊद को और ऊड़ी फ्रेग्ननस वगरा इसको जो है यह बहुत जादा सपोर्ट करता है और लास्टिंग देता है तो हम इसको भी एक एमिल लेंगे आप यह चाहते हो कि आपकी बेस नोट जो है वो बहुत जादा देर तक रहे तो आप इसको बढ़ा सक हमें इसको दस परसें लेता हूं यह चार परसें हमने यह लिया यह एक एमिल यह एक एमिल को भी हम लोग इसके अंदर डाल देते हैं अब यह ढोई भी हमारी Tamी चीजें इसके अंदर हो गई क्या-क्या मिलाया हमने सबसे पहले मैं यह बता दू एक इतरों नहीं मिला है हम लोगोंने इसके अंदर concentrate oil मिलाया है बेस के-लिए vivre यूजा concentrate oil हमने इस्तेमाल किया है middle के-लिए हमने flower concentrate और उपड के-लिए मोग्रे का concentrate इस्तेमाल किया है अगर मैं यहां पर बताऊं तो हम लोगों यह बनाये हैं इसकी खुश्बू इतनी जादा यहां पर मोगरा और रोज की आ रही है कि पूरा जो है कमरा जो है वो महग्य है अब इसको हम लोग जो अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं ताकि इसके अंदर जो चीज़ें हमने मिलाई है आप अच्छी तरीके से इसके अंदर मिक्स हो जाए तो यह तो इतना गाड़ा नहीं होता आमतोर से लेकिन यह काफी अच्छी कॉलिटी काम लोगों ने बनाये तो यह काफी गाड़ा है अब इसके अंदर एक खास बात में बता देता हूं जो आप लोगों को ध्यान रखना है जब भी आप इस तरीके का कॉंसेंट्रेट आइल लेंगे जिस कंपनी से विले जिस से विले तो आपको यह ध्यान रखना है कि वह अच्छी कॉलिटी का होना चाहिए वरना आपकी प थेंगा तो यह रहा हमारा κ नया फ्रक्रें't नहीं खुझ ब सुझ वाला नया इत्रो आप इसकी खुझ ब में चुझ ऑपको तक के अंदर आपको मोगरा मिलेगा मिडल नोट के अंदर रोज मिलेगा और बेस नोट के अंदर जो है वो ऊद मिलेगा और हम लोग जो है वो इसके अंदर सब फिक्से ट्यूज भी मिलाएं तो अलहम्दुरिल्ला इंशालला इसकी जो खुशबूर हैगी वो दस से बारा घंटा कम से कम आपके कपलों के उपर किकी वी रहेगी आपके कप्ड़ों पर इसकी लास्टिंग देगी 10-12 घंटे तक अगर कॉटन के कप्ड़ा है अगर बहुत ज्यादा गर्मी अगर धूप वगर तो थोड़ी कम हो जाएगी उसकी लास्टिंग और आपके कप्ड़े जो है वह सिंथेटिक है तो रास्टिंग अब इसको बनाने के बाद इसको एक शिशी में भर कर इसको हमको 10-15 दिन तक इसको रखना पड़ेगा ताकर इसके जितने भी अजज़ा है वह आपस में मिल जाएं अच्छी तरीके से मिल जाएं इसको मेच्वर होना कहते हैं जब यह मेच्वर हो जाएगा तो यह सही प्ल साफ में जो आपके रहेंगे उनको भी अच्छा लगेगा और एक बहत्रीन खुश्बु वाला इन्हें मुत्तर माहौल आपके इर्दगिर्दो जो है वो बनेगा और लोग आपसे पूछेंगे कि आपने यह कहां से लिया है और जब आप उनको यह बताओगे कि यह तो मैं खुद बनाया हूं तो सुची आपको कितनी खुशी होगी कि आपने बहुत अच्छी चीज़ बनाई लोग पूछ रहे हैं और जब लोगों को यह मालूम पड़ेगा कि आपने खुद बनाया है तो वो भी आपको उपर रश्क करेंगे तो यह रहा हमारा आज का मुक्तसर स चाहिए आप अपने असाब से कुछ भी नाम दे सकते हो तो क्योंकि उद्ध इसके अंदर जादा है तो उद्ध की खुश्बू लास्टों में जो यहने बेस नोट में जो रहेगी उद्ध की खुश्बू जादा देर तक रहेगी तो आप उद्ध से रिलेटेट कुछ भी तमन्ना है कि लोग तेयारत करें तेयारत में आगे बढ़ें दूसरों पर डिपेंड ना रहें अपने खुद की रोजी कमाएं आदी रोटी भी अगर आपको मिल रही है तो वह नौकरी के एक रोटी से बेतर है यह मेरत है खुद का तजरुबा है और मैं यह समझता हूं कि यह जो मेरी कोशिस है यह इंशालला आपको पसंद आएगी और अगर आपको पसंद आई हो तो एक गुजारिश है कि वेडियो को लाइक कर दे और अगर आप यह चाहते हो कि हमारे बच्चे जो है आप हम और हमारे बच्चे आगे बढ़ें तेयारत में आगे बढ़ें तो प्लीज वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जितना ज़्यादा आप शेयर करोगे तो आपके एक शेयर से हो सकता है कि 10, 12, 15 घर वाले जो हैं वो इसको तेजारत के तोर पर अपना लें और हम लोग चुंके सिर्फ वही तरो पर्फियूम ही नहीं बलके साब के एक शेयर से नजाने कितने घर में बलतार सुरू हो सकता है च्छोटे पेमाने पर शुरू हो सकता है आप जानते हो कि एक स्यूद में करनाiders हमारं नमघर קोशिस है के आगए और आजिस्त एस्ता व काम पहुँचे जहां पर लोग कोशिस है तो फिर से कब बार के रहा हैं और जितना हो सके उतना सबस्राइब करके लोगों तक शेयर कर दें अगर आपने अभी तक सबस्राइब नहीं किया तो पहली फूसत में इसको सबस्राइब करके और बिल बटन दबा दें और जादा से जादा शेयर करते रहें वैसे हमारा जो शौप है वो अलमुस्तवा अतर लिए ब्राण्ड आल मुस्तवा अतर जो है यह मुझूद है और अभी सोडा ले के सामने ना सुपरेस्टॉर में इसके जो है ब्रांच है आभी सोडा के सामने अजार खुली माले गाओं जिला नासिक माहराष्ट अक्सर लोग बाहर से लोग पूछते हैं कि आपकी दूका कहां पर है इसके लिए मैंने एड्रेस बताया एड्रेस बताने के पीछे सब से में मकसद यह और दूसरा मकसद है कि हम लोग यह तमाम चीज़े वह आप तक पहुंचाते भी हैं अगर आप हमसे लेना चाहते हैं तो जो पता बताया आप वहां पर आ सकते हो अगर आप एंडि को पर नंबर दिया हुआ है इस नंबर को उपर आप वाट्सप किजिए या कॉल कीजिए अपना ओडर प्लेस कीजिए आपके घर तक कुरियर के जरीए पहुंचाएगा कुरियर चार्जर आपको अलग से अधा करना होगा तो अगले वीडियो में किसी और इत्रों या किसी और चीजिए के बारे में मालूमात लेंगे जब तक के लिए असलाम अलेकुम राक्मतुल्य वरकातों